हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Kakainfotech में। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि DMT का पैसा फंसा हुआ है तो उसको कैसे रिफंड करेंगे। जी दोस्तों, अगर आपने अपने कस्टमर का मनी ट्रांसफ़र किया और पैसा फंस गया तो उसको वापस कैसे लेंगे, उसको कैसे रिफंड करेंगे और इसका क्या प्रोसेस है, आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आपको बता दें कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरे वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। दोस्तों, अगर आप अपने कस्टमर का मनी ट्रांसफ़र किए हैं और आप अपने ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में चेक कर रहे हैं तो यहाँ पे अगर स्टेटस पेंडिंग दिखा रहा है तो मतलब कि आपके कस्टमर के खाते में पैसा नहीं गया है। अगर यहाँ पे सक्सेस दिखा रहा है तो समझिए कि आपके कस्टमर के खाते में पैसा चला गया है। जब मेरा पैसा फंस गया, कस्टमर के खाते में नहीं गया, तो मैंने अपने कस्टमर केयर को टोल फ्री नंबर पे कॉल किया। वहाँ से हमको जवाब मिला कि ये तीन से चार दिन के वर्किंग डेज में ये क्लियर किया जाएगा और आपका ऑटोमेटिक पैसा चला जाएगा कस्टमर के खाते में। अगर नहीं जाता है तो यहाँ स्टेटस जो लिखा हुआ है यहाँ पे रिफंडेड का ऑप्शन आएगा, इस पैसे को आप रिफंड कर सकते हैं। जब मैंने कस्टमर केयर को टोल फ्री नंबर पे कॉल किया, जब कस्टमर के अकाउंट में पैसा नहीं गया तब तो मेरे नंबर पे ये मैसेज आया जिसमें कस्टमर का नाम, कस्टमर का अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड, अमाउंट और यहाँ पे डेट भी है। यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि दो से चार वर्किंग डेज टू क्लियर। यहाँ दो से चार दिन तक हमको रुकना होगा, दो से तीन दिन में इसका मतलब क्लियर किया जाएगा कि ये पैसा कस्टमर के खाते में जाएगा या फिर आपको रिफंड करने को मिलेगा। लेकिन मैंने जिस दिन मनी ट्रांसफ़र किया उसके अगले दिन ही ये मैसेज आया Bankit से कि transaction failed amount, transaction ID, please provide the below OTP, process the refund, refund OTP, thanks. मतलब कि ये ट्रांजैक्शन मेरा फेल्ड हो गया है, ये कस्टमर के खाते में अब पैसा नहीं जाएगा, ये हम रिटेलर हैं, हमको अब रिफंड करना होगा। तो अगर आपके पास ऐसा मैसेज आ जाता है रिफंड का, ट्रांजैक्शन फेल्ड का, और कंपनी के द्वारा से एक मैसेज आता है जिसमें आपका रिफंड ओटीपी है, तो आप इसको रिफंड कर सकते हैं अपने मनी ट्रांसफ़र में जाके। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं, आगे दिखाते हैं। पैसा रिफंड करने के लिए आप अपने एप्लीकेशन पे ओपन हो जाएंगे और आपने मनी ट्रांसफ़र जहां से किया है वहां पे अपने कस्टमर का मोबाइल नंबर डालेंगे जो मनी ट्रांसफ़र करते समय आप डाले थे। उसके बाद एरो के निशान पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ सबसे नीचे राइट साइड में रिफंड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कस्टमर का मोबाइल नंबर शो कर रहा होगा। यहाँ पे इंटर ट्रांजैक्शन आईडी डालने को बोला जा रहा है और इंटर ओटीपी। तो ट्रांजैक्शन आईडी के लिए आप बैंक जाएंगे और आप अपने ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में जा करके आप जो मनी ट्रांसफ़र किए थे उसको ओपन करेंगे। जो यहाँ पे मैसेज भी आ गया है रिफंडेड पेंडिंग, यहाँ पे आप रिफंड कर सकते हैं। तो यहाँ ऊपर आपका ट्रांजैक्शन आईडी दिया हुआ है, इसको कॉपी करके यहाँ पे ओके करेंगे और ये कॉपी हो जाएगा और आप ले जा करके वहाँ पेस्ट करेंगे। तो ट्रांजैक्शन आईडी को कॉपी कर लें और यहाँ से बैक हो जाएं ट्रांजैक्शन हिस्ट्री से और फिर से आप अपना यहाँ पे मोबाइल नंबर डालें और एरो के निशान पे क्लिक करें जो नंबर डाले थे मनी ट्रांसफ़र करने के लिए। उसके बाद फिर से आपको रिफंड पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को। उसके बाद इंटर ओटीपी जो आया है वो टाइप कर सकते हैं या फिर बैक जाके मैसेज में आपको हम दिखा रहे हैं मैसेज कि यहाँ पे ओटीपी जो आया है निन्यानवे तैंतीस अट्ठासी, इसको आप कॉपी कर लेंगे और आप जाके वहाँ पे पेस्ट करेंगे। इसको कॉपी कर लेते हैं और फिर से चलते हैं बैक होके अपने एप्लीकेशन पे और यहाँ पे इंटर ओटीपी पेस्ट कर देते हैं और सबमिट पे क्लिक करते हैं। अब देखेंगे मेरे वॉलेट में छियानवे रुपये था, अब मेरे वॉलेट में एक हज़ार रुपया हो जाएंगे क्योंकि नौ सौ रुपये आएगा और एक सौ छियानवे रुपया लगभग पहले का था। तो मैं बैक करके दिखा दूँ कि यहाँ पे आप ऊपर देख रहे हैं मेरे वॉलेट में एक हज़ार एक रुपया आ गया है तिरसठ पैसा। तो इस तरह से आप अपना फंसा हुआ पैसा रिफंड कर सकते हैं। तो मानते हैं दोस्तों कि आपका पैसा नहीं फंसता, लेकिन अगर आपका रियर केस में पैसा फंस जाता है, मनी ट्रांसफ़र का पैसा फंस जाता है, तो आप इस प्रोसेस के साथ अपना पैसा रिफंड कर सकते हैं, आपके वॉलेट में फिर से आ जाएगा। तो thank you दोस्त मेरा ये वीडियो लास्ट तक देखने के लिए। इस वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर कर दें और लाइक कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें।